वक्त से लड़कर जो नसीब बदल दे, इंसान वही जो अपनी तकदीर बदल दे। कल क्या होगा कभी मत सोचो, क्या पता कल वक्त खुद अपनी तस्वीर बदल दे। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 28 सितंबर और देखेंगे आज के पूरे तेरह current affairs questions. तो आप इस पूरा वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ से आपको Daily current affairs की पीडीएफ साथ ही साथ हर गवर्नमेंट एग्जाम से रिलेटेड पीडीएफ नोट शेयर करता हूँ। लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके telegram join कर सकते हैं। इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। और वहाँ पे मेरे द्वारा बनाए गए current affairs की बहुत सारी वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। और दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे current affairs की वीडियोज़ मिलती रहे। दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर किया करें, एक लाइक कर दिया करें। आज टारगेट करते हैं पंद्रह हज़ार लाइक्स का, तो फटाफट वीडियो लाइक कर दीजिए, वीडियो अच्छी लगती हो। और इस वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। आज आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके सपोर्ट करेंगे सारे फ्रेंड के साथ, एक आप लोग कम से कम दस फ्रेंड के साथ आज शेयर करेंगे, ठीक है। तो व्हाट्सएप और फेसबुक जितने स्टडी ग्रुप है सभी में फटाफट शेयर कर दीजिए, सपोर्ट जरूर करिए, मदद करिए। पहला क्वेश्चन है, भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ साथ किस देश के राष्ट्र प्रमुख को संयुक्त रूप से चैंपियन ऑफ अर्थ अवार्ड, कौन सा चैंपियन ऑफ अर्थ अवार्ड से सम्मानित किया गया है? जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं, प्रेसिडेंट हैं, इमैनुअल मैक्रों। ठीक है, आपको बता दें दुनिया के सबसे उत्कृष्ट पर्यावरणीय परिवर्तनकर्ताओं में से champion of the earth award के साथ किसको सम्मानित किया गया है? नरेंद्र मोदी और साथ ही साथ फ्रांसीसी राष्ट्रपति जो है इमैनुअल मैक्रोन को इसके अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को बढ़ावा देने और पर्यावरणीय कार्यवाही पर सहयोग के स्तर पर नए क्षेत्रों में बढ़ावा देने के लिए उनके अग्रणी काम के लिए पॉलिसी लीडरशिप श्रेणी में संयुक्त रूप से सम्मानित किया गया है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बात हो रही है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की, तो आपको बता दें इसका मुख्यालय है गुरुग्राम, भारत में। ठीक है, कहाँ पे है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का हेडक्वार्टर? गुरुग्राम, इंडिया में। स्थापित कब हुआ था? I S A, international solar alliance, I S A full form क्या है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस इसका फुल फॉर्म है। और इसका जो दोस्तों इसकी स्थापित हुए था ये हुआ था पेरिस में 2015 में, नवंबर 2015 में। ठीक है, पेरिस में नरेंद्र मोदी और इमैनुअल मैक्रोन ने मिलकर इसकी स्थापना की थी पेरिस में। ठीक है, 2015 में। तो ये आपको याद रखना है। तो भारत के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के साथ साथ किस देश के राष्ट्र प्रमुख को संयुक्त रूप से चैंपियन ऑफ अर्थ अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, इमैनुअल मैक्रोन। ठीक है, चलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, इसी तरह मैं हर क्वेश्चन एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया गया है?
दोस्तों, हाल ही में विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन डी 27 सितंबर को, वर्ल्ड टूरिज्म डे, ठीक है, 27 सितंबर को। आपको बता दें कि 27 सितंबर को वैश्विक स्तर पर विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है। टिकाऊ पर्यटन विकास के लिए डिजिटल प्रौद्योगिकियों के संभावित योगदान पर जागरूकता बढ़ाने का यह एक अनूठा स्वरूप है। यहाँ पे एक मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट जो एग्जाम में पूछा जा सकता है, इस साल विश्व पर्यटन दिवस का विषय क्या था, वर्ल्ड टूरिज्म डे का थीम क्या था? तो वो था tourism and the digital transformation. क्या था theme? Tourism and the digital transformation. और आपको बता दें हंगरी इस साल के डब्ल्यू टी आई के लिए मेज़बान देश है, यानी वर्ल्ड टूरिज्म डे के लिए मेज़बान देश कौन सा है? हंगरी है, ठीक है। हंगरी जो है इस बार वर्ल्ड टूरिज्म डे का मेज़बान कंट्री है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। अगर यहाँ पे दोस्तों बात करें आठ सितंबर की, तो प्रतिवर्ष आठ सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस, ठीक है, विश्व साक्षरता दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे याद रखना है। उसके अलावा अगर बात करें पंद्रह सितंबर की, तो प्रतिवर्ष पंद्रह सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस, इंटरनेशनल डेमोक्रेसी डे मनाया जाता है, ठीक है। और अगर बात करें यहाँ पे इक्कीस सितंबर की, तो प्रतिवर्ष इक्कीस सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है, ठीक है। शांति दिवस, peace day, international peace day मनाया जाता है। दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन, डे से रिलेटेड क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, इसलिए आपको ये पूरे याद रखना है, रिवीजन करते रहना है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि विश्व पर्यटन दिवस अभी हाल ही मनाया गया सत्ताईस सितंबर को, थीम भी याद रखना है, tourism and the digital transformation, ठीक है। चलिए, और इस साल का जो मेज़बान देश है वो है हंगरी, ठीक है, हंगरी है। अगला क्वेश्चन बढ़ने से पहले यदि आप रेलवे ग्रुप डी एग्जाम का आपका एग्जाम है तो एक मटेरियल तैयार किया गया रिवीजन के लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा, मात्र थर्टी रुपये का है। लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप वो नोट्स तैयार परचेज कर सकते हैं, ठीक है। रिवीजन के लिए काफ़ी अच्छा है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग दो हज़ार उन्नीस में भारत में शीर्ष स्थान पर कौन से संस्थान है? तो यहाँ पे भारत की बात हो रही, भारत में शीर्ष स्थान पर है भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु। भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु। आपको बता दें Times Higher Education World University ranking 2019 के 250 में से कोई भारतीय संस्थान नहीं है। अगर यहाँ पे बात करें भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु ने देश में, ठीक है, देश में उच्चतम रैंकिंग केंद्र के रूप में अपनी स्थिति बरकरार रखी है। और यहाँ पे अगर बात करें वर्ल्ड लेवल पे तो फर्स्ट नंबर पर है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, सेकंड नंबर पर है कैम्ब्रिज और थर्ड नंबर पर है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, ठीक है, ये तीनों है। फर्स्ट नंबर पर आपको याद रखना है ऑक्सफोर्ड है। और आपको बता दें कि मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एक स्थान बढ़कर चौथे स्थान पर पहुंच गया है। और भारत में रैंकिंग में भारतीय संस्थानों की संख्या पिछले साल बयालीस से बढ़कर उनचास हो गई, जो इसे पांचवा सबसे अच्छा प्रतिनिधित्व राष्ट्र बनाते हैं।
तो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2019 में भारत में शीर्ष स्थान पर कौन सा संस्थान है? भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, आईएमएफ के इतिहास में किस देश को संतावन अरब डॉलर का सबसे बड़ा ऋण प्राप्त हुआ है? आईएमएफ क्या है ये? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है, आईएमएफ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। देखिए आपको बता दें कि अर्जेंटीना को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ से संतावन अरब डॉलर का सबसे बड़ा जो तो ऋण प्राप्त होती है, इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा ऋण प्राप्त हुआ है, जो वैश्विक निकाय से अब तक का सबसे बड़ा ऋण पैकेज है। इसका उद्देश्य देश की संघर्षशील अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना। अर्जेंटीना द्वारा पंद्रह अरब डॉलर का ऋण पहले से प्राप्त हो चुका है, अगले तीन वर्षों में इसे वितरित किया जाएगा। इस साल जो जून में अर्जेंटीना ने मूल रूप से 50 बिलियन डॉलर का ऋण प्राप्त किया था। यहाँ पे दोस्तों अगर बात करें आईएमएफ की तो फुल फॉर्म मैं आपको बता चुका हूँ, आईएमएफ का इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। स्थापना कब हुई थी ये एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो 27 दिसंबर 1945 को। कब हुई थी स्थापना? 27 दिसंबर 1945 को स्थापना हुई थी। इसकी जो वर्तमान एमडी है, मैनेजिंग डायरेक्टर है आईएमएफ की, क्रिस्टीन लेगार्ड, ठीक है, क्रिस्टीन लेगार्ड वर्तमान में आईएमएफ की एमडी है, मैनेजिंग डायरेक्टर, ठीक है। और बात करें आईएमएफ में वर्तमान में कितने सदस्य देश हैं, 189 कंट्रीज मेंबरशिप है, ठीक है, 189, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। आईएमएफ में कितने सदस्य देश हैं, 189 कंट्रीज हैं, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी यूएसए में, वाशिंगटन डीसी यूएसए में। डीसी का फुल फॉर्म क्या होता है वाशिंगटन डीसी में, कई लोगों को पता हो, कई लोगों को नहीं पता, बता देता हूँ। डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, क्या है फुल फॉर्म वाशिंगटन डीसी में डीसी का? डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, ठीक है। तो आईएमएफ के इतिहास में किस देश को संतावन अरब डॉलर का सबसे बड़ा ऋण प्राप्त हुआ है? ये प्राप्त हुआ है अर्जेंटीना को, यानी ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू द्वारा हाल ही में कहाँ स्मार्ट सिटी एक्सपो 2018 का उद्घाटन किया गया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए जयपुर में। कहाँ पे? जयपुर में। आपको बता दें उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने हाल ही में जयपुर में स्मार्ट सिटी एक्सपो 2018 का उद्घाटन किया है। इसमें ट्वेंटी बीस देशों के प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं, ठीक है, बीस देशों के। जयपुर राजस्थान की राजधानी है, इसको पिंक सिटी यानी गुलाबी नगरी के रूप में भी पहचाना जाता है, जाना जाता है, ठीक है। तो उपराष्ट्रपति जो है वेंकैया नायडू द्वारा हाल ही में कहाँ स्मार्ट सिटी एक्सपो दो अठारह का उद्घाटन किया गया? जयपुर में। आपको बता दें कि जो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है वो होता है भारत का उप, उपराष्ट्रपति, ठीक है। तो वर्तमान में एम वेंकैया नायडू जी हैं।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। आपको बता दें, आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लें, वहाँ पे मैं आपके लिए करंट अफेयर्स के एक विशेष हैंड रिटन नोट शेयर करने वाला हूँ। Online study point अपने फेसबुक एप्लीकेशन सर्च करके फॉलो कर सकते हैं, लाइक कर लीजिए, या फिर लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो उस लिंक पे क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। हैंड रिटन करंट अफेयर्स का नोट, उसके साथ साथ Instagram पे भी फॉलो कर लीजिए। Instagram पे Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैं डेली क्विज और उसके साथ साथ डेली करंट अफेयर्स के नोट्स भी Instagram पे शेयर करता हूँ, ठीक है, ज़रूर फॉलो कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वित्तीय समावेश पहल के अंतर्गत वित्त मंत्री अरुण जेटली द्वारा किस मोबाइल ऐप का उद्घाटन किया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, जन धन दर्शक। वित्त मंत्रालय ने एमएसएमई के लोन प्लेटफॉर्म को लेकर बड़ा फैसला किया है। बैंकिंग सुविधाओं को आसान बनाने के लिए जन धन दर्शक ऐप जो है तो लॉन्च किया है, ठीक है, जन धन दर्शक ऐप याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में जारी ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स में किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो हाल ही में जारी ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स रैंकिंग में फिनलैंड को इसमें टॉप शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। आपको बता दें कि द लॉन्सेट पत्रिका में प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार ह्यूमन कैपिटल रैंकिंग में फिनलैंड फर्स्ट नंबर पर है, ठीक है, फर्स्ट नंबर पर है फिनलैंड। और अगर यहाँ पे दोस्तों बात करें इंडिया की, तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि इंडिया की इसमें कौन सी रैंकिंग है। 158, एक सौ अंठावनवा स्थान हासिल किया भारत, ठीक है, 158। तो हाल ही में जारी ह्यूमन कैपिटल रैंकिंग में किस देश को शीर्ष टॉप पर कौन है? फिनलैंड है। और भारत की बात करें तो 158, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अगर बात करें फिनलैंड की, तो फिनलैंड की राजधानी क्या है? फिनलैंड की राजधानी है हेलसिंकी, ठीक है, हेलसिंकी फिनलैंड की राजधानी है। और अगर बात करें यहाँ पे है फिनलैंड की, तो ये नॉर्थ यूरोप यानी उत्तरी यूरोप में स्थित एक देश है, नॉर्डिक नॉर्डिक देश है, और यहाँ की करेंसी है यूरो। पीएम की बात करें तो पीएम है यहाँ के साउली निनिस्टो, ठीक है, पीएम कौन है? साउली साउली निनिस्टो यहाँ के वर्तमान में पीएम है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट्थ, महात्मा गांधी की 150वीं जयंती मनाने के लिए कौन सा भारतीय राज्य सरकार ने 2 अक्टूबर को पेंशन योजना शुरू करेगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी असम, ठीक है, असम जो सर आपको बता दें कि असम के जो सीएम है सर्बानंद सोनोवाल द्वारा राज्य कैबिनेट की बैठक में फैसला लिया गया कि असम सरकार द्वारा 2 अक्टूबर को राज्य की सार्वभौमिक पेंशन योजना शुरू करेगी। और जब भी असम की बात हो रही है तो आपको असम से रिलेटेड सारे फैक्ट मैं बता दूं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। असम के कैपिटल क्या है? दिसपुर है राजधानी। गवर्नर है वर्तमान में जगदीश मुखी, सीएम आपको बता चुका हूँ सर्बानंद सोनोवाल हैं। और असम से रिलेटेड एक बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जाता है कि असम का जो लोक नृत्य है बिहू किस राज्य का नृत्य है ये? तो ये है लोक नृत्य असम का। और असम को जो राजकीय पशु है वो है एक सींग वाला गेंडा। और ये भी पूछा जाता है कि भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है? तो ये काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि असम में स्थित है, ठीक है, काजीरंगा नेशनल पार्क में एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है असम।
ठीक है, तो महात्मा गांधी की 150वीं जयंती मनाने के लिए कौन सा भारतीय राज्य सरकार 2 अक्टूबर को पेंशन योजना लागू करेगा? असम। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, निम्नलिखित में से कौन सा देश नवंबर 2018 में इंटरफेथ अलायंस फोरम की मेजबानी करेगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, संयुक्त अरब अमीरात। आपको बता दें संयुक्त अरब अमीरात उन्नीस व बीस नवंबर को तो इसकी राष्ट्र की राजधानी अबू धाबी में इंटरफेथ अलायंस फोरम की मेजबानी करेगा, तो संयुक्त अरब अमीरात में, ठीक है, की राजधानी जो है अबू धाबी में। क्वेश्चन नंबर अगला है, टेंथ है, भारतीय दंड संहिता की किस धारा के तहत विवाहेतर संबंध को अपराध नहीं ठहराते हुए सुप्रीम कोर्ट ने उसे रद्द कर दिया है? तो ये बहुत महत्वपूर्ण चर्चित क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए धारा 497, ठीक है, 497, चार सौ सत्तानवे। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में स्त्री और पुरुष के बीच विवाहेतर संबंध से जुड़ी आईपीसी की धारा 497 को गैर संवैधानिक करार दे दिया है, ठीक है, गैर संवैधानिक करार दे, दे दिया है धारा 497 को विवाहेतर संबंध को अपराध नहीं ठहराते हुए सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के वर्तमान जो चीफ जस्टिस है वो हैं दीपक मिश्रा, और अक्टूबर में शपथ ले लेंगे रंजन गोगोई जी, सुप्रीम कोर्ट के अगले चीफ जस्टिस हो जाएंगे रंजन गोगोई। ये फैक्ट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, हाल ही में मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया को भंग किया, इसके साथ इसके स्थान पर किसकी अध्यक्षता में बनाई गई 7 सदस्यों की समिति इसका कार्य देखेगी? ऑप्शन सी करेक्ट है, डॉक्टर वी के पॉल। ठीक है, आपको बता दें नेशनल मेडिकल कमीशन बिल के संसद में पास होने तक 7 सदस्यीय कमेटी एमआईसी का कामकाज देखेगी, डॉक्टर वी के पॉल इस, इसको चेयरमैन बनाया गया है। हाल ही में हवा से हवा में मार करने वाली किस स्वदेश निर्मित मिसाइल का सुखोई विमान से सफल परीक्षण किया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी अस्त्र। ठीक है, ऑप्शन डी अस्त्र। आपको बता दें वायुसेना ने बड़ी उपलब्धि हासिल करते हुए देश में ही हवा से हवा में मार करने वाली अस्त्र मिसाइल का सुखोई 30 का लड़ाकू विमान सफल परीक्षण किया। ठीक है, अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था world footballer of the year का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? करेक्ट आंसर था ऑप्शन डी लूका मॉड्रिक। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। ठीक है, अब देख लेते हैं आज का सवाल। आज का सवाल, आज का क्वेश्चन है, Barclays Hurun India rich list 2018 में सबसे शीर्ष स्थान पर कौन है, सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? ऑप्शन दे रखें, प्लीज़ कमेंट जरूर किया करें आप लोग, साथ ही साथ पूरी डिटेल के साथ लिखेंगे। ठीक है, और यदि अभी तक आपने हमें फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लें फेसबुक पे और Instagram पे, साथ ही इस चैनल को Subscribe करके जरूर जाएं, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको डेली इसी तरह की current affairs के और एग्जाम से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।